राधे राधे फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Meena's Kitchen में। और आज जो खाना मैंने बनाया था ना, वो इतना टेस्टी बना था कि मतलब अच्छे अच्छे होटल का खाना भी फेल हो जाए, अच्छे अच्छे राजभोग भी इसके आगे फीके लगते हैं। क्योंकि जो खाना था ना बिल्कुल देसी था और इसे चूल्हे पे बनाने से ना इसके टेस्ट में चार चाँद लग गए थे। तो आज मैंने बनाया था भरमा बैंगन और इसी के साथ में मक्की की रोटी और जो ये देसी वाला गुड़ और घी, इतना टेस्टी था खाना कि सब उंगलियां चाटते रह गए थे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, बहुत ही ज़्यादा अच्छी होने वाली है और अगर आप भी चाहें तो इस तरह से बना सकते हैं। वैसे आप इस खाने को गैस पर भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले है ना, बैंगन को भरने की तैयारी कर लेते हैं। तो आज जो रेसिपी शूट कर रही हूँ मैं बिल्कुल देसी अंदाज में, तो सोचा कि चलो आज मिक्सर वगैरह का भी यूज़ नहीं करेंगे, जो मसाला भी बना के तैयार करूँगी वो हाथों से ही कूट के और तैयार करूँगी। तो इस तरह से मैंने सिलबट्टा ले लिया है, इस पर डाल दिया लहसुन और हरी मिर्च और साथ ही हरा धनिया। जो ये बैंगन को भरने की जो स्टफिंग तैयार कर रही हूँ ना, बिल्कुल देसी है और बहुत ही कम मसाले के साथ हम इसे बना के तैयार करेंगे, जिससे क्या होगा कि जो सब्जी का ओरिजिनल टेस्ट है ना वो आएगा और बहुत ही टेस्टी जो है ना खाना बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे कूटने के लिए क्या किया है कि थोड़ा सा नमक डाल दिया, मतलब जितना भी नमक हमें ऐड करना ना सब्जी में वो सारा मैंने यहाँ पे डाल दिया है। लगभग एक से डेढ़ चम्मच नमक डाल दिया है। और इसकी वजह से क्या होगा कि जो मसाला है ना कूटने में आसानी हो जाएगी, बिल्कुल भी फिसलेगा नहीं और उछलेगा नहीं और अच्छे से पिस जाएगा। वैसे बहुत बारीक नहीं, हल्का सा दरदरा ही रखना है। बाद में क्या करा, बेसिक से मसाले डाल दिए। इसमें है थोड़ा सा जीरा डाला था और लाल मिर्च डाली है और हल्दी भी मैंने डाल दी थी, उसकी थोड़ी सी क्लिप मिस हो गई है। बाकी हल्दी भी डाल दी, धनिया पाउडर मैंने नहीं डाला है, बस सिंपली मैंने इतनी से ही मसालों से मैं इसकी स्टफिंग जो है ना बना के तैयार करूँगी। तो देख सकते हैं मैंने इस तरह से पीस के तैयार कर लिया है। और अब क्या करेंगे कि जो बैंगन है ना उसको चीरे लगा लेंगे। जो देसी वाले बैंगन मैंने आपको पिछली वाली वीडियो में बताया था, छोटा वाला भाई लाया था खेत से तोड़ के, एकदम ताज़ा ताज़ा बैंगन है। तो इसको क्या करेंगे, इस तरह से तीन चीरे लगा लेंगे, मतलब एक चीरा सीधा और उसके बाद में दो चीरे और साइडों में लगा लेंगे, जिससे कि बाई चांस कभी कीड़ा वगैरह हो तो हमें अच्छे से दिख जाए और जो मसाला होता ना वो भी अच्छे से भरने में आ जाता है। तो इस तरह से जो है ना चीरे लगा के, मतलब कट लगा के और हम इसमें मसाला भर देंगे और सारे बैंगन को इसी तरीके से भर के तैयार कर लेना है। मैं यहाँ पे आपको कोई मेजरमेंट नहीं बता रही हूँ, मैं आपको बस तरीका बता रही हूँ कि इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो बिल्कुल देसी खाना बनके तैयार हो जाएगा। तो देख सकते हैं आप, यहाँ पे बैंगन मैंने ले लिए थे, आई थिंक सात सौ साढ़े सात सौ ग्राम के करीब मैंने बैंगन लिए थे और सबको इस तरह से लंबे लंबे जो कट लगा के और मसाला भर के तैयार कर लिया है। और अब इसके थोड़े से बड़े बड़े पीस में कट कर रही हूँ, आप चाहें तो और छोटे कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे चूल्हे पे बना रही हूँ, इस वजह से थोड़े बड़े बड़े पीस रखे हैं मैंने।
और ये देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ पे ना चूल्हा भी लगा लिया है। वैसे मुझे चूल्हे पे खाना बनाने का बहुत ज़्यादा शौक़ है, पर मेरे यहाँ पे ससुराल में चूल्हा नहीं है तो जब भी मैं मम्मी के यहाँ आती हूँ ना तो मैं चूल्हे पे खाना बनाती हूँ। और अभी तो सर्दियों का मौसम चल रहा है ना तो एकदम चूल्हे पे खाना बनाना बहुत अच्छा लगता है। स्वादिष्ट भी लगता है और एक साथ ही साथ जब सब, जब लोग खाना खाते हैं एकदम चूल्हे के आसपास बैठे रहते हैं ना तो मज़े भी आते हैं कि सब लोग साथ में जो है ना इंजॉय करते हैं हर चीज़ को। तो अब क्या करा है गैस मतलब सॉरी चूल्हे के ऊपर चढ़ा ली एक कढ़ाई और उसमें डाल दिया एक बड़ा चम्मच तेल और जब तेल हल्का सा गर्म हुआ तो जीरा डाल दिया और उसके बाद डाल दिए इसमें जो बैंगन हमने तैयार करके रखे थे ना वो सब। तो बैंगन डाल देने हैं बस और कोई भी अलग से मसाले अब इसमें नहीं डालने, जो भी मसाले हमने डालने थे ना वो हमने पहले ही डाल लिए हैं। और इसके बाद क्या करेंगे, बैंगन को एक बार के लिए थोड़ा सा उलट पुलट कर लेंगे ताकि जो ऑयल है ना वो सब अच्छे से सारे बैंगन के ऊपर लग जाए और इसको ढक देंगे और लगभग पाँच मिनट के लिए हम इसी तरह से इसे पकने देंगे। ढक के पकेंगे, इससे बैंगन जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँगे और मसाले जो है ना इसके जलेंगे नहीं। अब हमें क्या करना है कि एक बार के लिए इसे चला लेना है अच्छे से, मतलब हल्के हाथ से चलाना है ताकि बैंगन जो है टूटे नहीं। और अब इसमें मैंने डाले, यहाँ पे मैंने तीन से चार टमाटर को है ना कट कर लिया था, मीडियम ही कट किया था, बहुत बारीक बारीक नहीं किया था। और थोड़ा सा जो मसाला मैंने बनाया था ना वो बच गया था, वो भी इसी स्टेज पे ऐड कर दिया है। अभी क्या करेंगे, फिर से इसको ढक के और हम इसे पकने देंगे लगभग पाँच से सात मिनट के लिए। और ये देख सकते हैं सब्जी है ना अच्छे से पक गई है। जो हमने टमाटर डाले ना वो पानी भी रिलीज़ कर देंगे। और साथ ही साथ क्या होगा कि जो हमें मतलब जैसे इस तरह से मसाला अगर हम ज़्यादा मिर्ची वगैरह डालेंगे तो बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाता है, लेकिन इस तरीके से मसाला डाल देंगे ना तो जो ग्रेवी जैसा हो जाएगा तो मक्की की रोटी के साथ खाने में काफ़ी अच्छा लगता है। सब्जी बन के तैयार हो गई है तो सब्जी को मैंने उतार दिया था साइड में और यहाँ पे मैंने मक्की की रोटी बनाना स्टार्ट कर दिया है। वैसे मक्की की रोटी बनाना मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, खाना भी पसंद है प्लस बनाना भी पसंद है। तो यहाँ पे मैंने स्टार्ट कर दिया मक्की की रोटी बनाना, जो कि बहुत ईजी होती है। इसके ऊपर मैंने अलग से एक और वीडियो भी बना रखी है कि किस तरह से आप मक्की की रोटी आसानी से बना सकते हैं। आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। और बहुत ही आसानी से मक्की की रोटी बन जाती है और सर्दियों में बहुत टेस्टी भी लगती है, तो आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। बिल्कुल भी नहीं टूटती है। अगर आपसे नहीं बनती तो आप पन्नी वगैरह पे बना सकते हैं, बाकी आप इस तरह से हाथों से भी बना सकते हैं, देख सकते हैं आप। और मैंने डाल दिया। यहाँ पे जो तवा होता है ना, ये भी मिट्टी का ही होता है, ताकि इसमें मक्की की रोटी ना काफ़ी अच्छी जो है सिक जाती है। और अभी क्या करेंगे, लगभग दो से तीन मिनट हो गए तो एक बार के लिए रोटी को पलटा देंगे। तो हमें क्या करना रहता है, जो स्पेचुला होता है ना, ये स्पेशली जो है ना लोहे का, आयरन का स्पेचुला है, ये रहता ही है हमारे चूल्हे के साथ में। जब भी हम मक्की की रोटी बनाते हैं ना, इससे पलटना आसान होता है। तो इसे हल्का हल्का इंसर्ट करते हैं। जब जो रोटी होती है ना साइड है जब छोड़ देती है तो रोटी को इस तरह से पलट देना है और फिर से इसे सेक लेना है। दोनों साइड से अलट पलट के अच्छे से सेक लेना है। और वैसे चूल्हे पे जब रोटी सिकती है तो बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहती है और काफ़ी टेस्टी भी लगती है। तो इस तरह से हमारा देसी खाना बनके तैयार हो गया है। और इसी के साथ जो गुड़ है ना देसी वाला, वो भी मैंने ले लिया है। मैंने आपको बताया था पिछली वाली वीडियो में भी।
तो ये ताज़ा गन्ने का जो गुड़ होता है ना, बिल्कुल पतला वाला वो वाला गुड़ है, काफ़ी टेस्टी लगता है। अगर आपके पास ऐसा वाला नहीं है तो आप जो वो होता है डल्ली वाला गुड़, वो भी आप ले सकते हैं और इस तरह से आप खाना बना सकते हैं एकदम देसी अंदाज में, काफ़ी स्वादिष्ट लगता है। और देख सकते हैं खाना बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। तो अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं डेली आपके साथ नई नई इस तरह से वीडियो शेयर करती रहती हूँ और मैं कोशिश करती हूँ कि जो भी खाना मैं बनाऊँ बिल्कुल आसानी से आपको समझ में आ जाए और आसानी से आप बना सके, उतना आसान करके मैं आपको बताती हूँ। तो अगर आपको मेरा जो काम है ना पसंद आता है तो जो चैनल है ना उसको सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को लाइक कीजिए और अच्छा सा कमेंट कर कीजिए जिससे मुझे अच्छा सा मोटिवेशन मिलता रहे। Thank you for watching.